नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखेंगे कि एक worm wheel gearbox की प्रिवेंटिव मेंटेनेंस करते समय हमको कौन-कौन सी बातों को ध्यान में रखना है, यानी वो कौन-कौन से चेक पॉइंट हैं जिनको हमको चेक करना है। और दोस्तों, हमारे दूसरे चैनल मैकेनिकल ज्ञान का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप उस चैनल को भी जाके सपोर्ट कर सकते हैं। और वीडियो का टारगेट रखा है लाइक का 500 लाइक, तो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो जो सबसे पहला पॉइंट है वो है लुब्रिकेशन, यानी सबसे पहले हमको gearbox का जितना भी ओल्ड ऑयल है उसको रिमूव करना है और ऑयल रिमूव करने के बाद में बॉटम पे जो एक गाच इकट्ठी हो जाती है उसको भी अच्छे से रिमूव करना है। और gearbox में उसका जो रिकमेंडेड ऑयल है, यानी gearbox की प्लेट के ऊपर यानी नेम प्लेट के ऊपर भी उसका जो रिकमेंड ऑयल होता है वो लिखा होता है, तो उसी नंबर का हमने, उसी ग्रेड का ऑयल हमने उसमें डालना है। और जो ऑयल का लेवल है वो हमने जो लेवल गेज होती है साइड में, जिसको हम ऑयल इंडिकेटर भी बोलते हैं, तो लेवल इंडिकेटर भी बोलते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग हमने ना लो पे रखना है और ना हाई पे रखना है, यानी उसके बीच में उसका ऑयल का लेवल है वो सेट करना है। और दोस्तों gearbox के ऑयल को टाइम टू टाइम चेक करते रहना है। नंबर सेकंड है oil seal condition. Worm wheel gearbox में दो ऑयल सील लगती हैं इनपुट शाफ्ट में और एक ऑयल सील लगती है आउटपुट शाफ्ट में। तो ऑयल सील की क्या कंडीशन है, अगर कोई ऑयल सील का लिप डैमेज है तो हमको ऑयल सील को चेंज करना है, और अगर ऑयल सील ज़्यादा हार्ड हो गई है तो भी हम उसको चेंज कर सकते हैं, क्योंकि अगर gearbox की ऑयल सील लीक हो गई तो हमारा जो gearbox का लुब्रिकेशन है वो निकल जाएगा और gearbox फेल हो जाएगा। तो ऑयल सील का हमको ध्यान में रखना है। और दोस्तों ऑयल सील जिस शाफ्ट के ऊपर चलती है उस सीट को भी चेक करना है, अगर उस पर कोई माइनर मार्क है तो उसको लैपिंग से भी आप दूर कर सकते हो, अगर ज़्यादा डैमेज है तो आप शाफ्ट को रिप्लेस कर सकते हो। नंबर थर्ड है दोस्तों gearbox का ब्रीदर, उसकी जो बॉडी की फिन्स होती हैं और उसके नॉन ड्राइव एंड पे एक कूलिंग फैन लगा होता है। तो इन तीनों का आपस में लिंक है। और सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं gearbox के ब्रीदर से। ज़्यादातर इंडस्ट्री में जितने भी gearbox होते हैं उनका जो ब्रीदर होता है वो कुछ देर के बाद चोक हो जाता है। तो जो ब्रीदर है उसका काफ़ी बड़ा रोल है gearbox में। अगर ब्रीदर चोक हो गया तो gearbox का जो ऑयल है उसका प्रेशर बढ़ने लगता है और उसका टेम्परेचर भी बढ़ने लगता है। तो जो टेम्परेचर बढ़ने से ऑयल सील है gearbox की वो फेल हो जाती है। तो ब्रीदर पहले सबसे हमको डीचोक करना है, इसको क्लीन करके लगाना है और gearbox की बॉडी की जो फिन्स होती हैं उसको भी अच्छे से क्लीन करना है, क्योंकि ज़्यादातर इसके ऊपर भी ऑयली डस्ट लगी रहती है। और gearbox का जो कूलिंग फैन है वो चेक करना है कि वो वर्किंग में है या फिर नहीं, क्योंकि ये तीनों पार्ट्स gearbox को ठंडा रखने का काम करते हैं। नंबर फोर्थ पॉइंट है दोस्तों gearbox का वर्म शाफ्ट और gearbox का worm wheel. तो हमको प्रिवेंटिव मेंटेनेंस करते समय worm wheel और वर्म शाफ्ट की कंडीशन चेक करनी है कि उनकी कंडीशन कैसी है, वो कितने डैमेज हो रखे हैं, क्योंकि हर जो एक स्पेयर होता है उसकी एक लाइफ होती है, तो हमको ये इंश्योर करना है कि उस टाइम पे worm wheel और वर्म शाफ्ट की क्या कंडीशन है। नंबर फिफ्थ पॉइंट है दोस्तों, gearbox की जो इनपुट शाफ्ट होती है वो मोटर के साथ में कपल्ड की होती है, तो उस कपलिंग की क्या कंडीशन है। ज़्यादातर इनमें पिन बुश कपलिंग का यूज़ किया जाता है या फिर लवजॉय कपलिंग का, तो वहां पे कोई कपलिंग डैमेज तो नहीं है, उसके जो फ्लेक्सिबल बुश होते हैं या फिर जो रबड़ के जो स्टार लगे होते हैं वो डैमेज तो नहीं है। अगर कोई डैमेज है तो वहां पे हमको वो रिप्लेस करना है। और जो आउटपुट शाफ्ट होती है वहां पे ज़्यादातर gearbox के पुली या फिर स्प्रोकेट का यूज़ किया जाता है, उसके टीथ चेक करने हैं, पुली की कंडीशन चेक करनी है, अगर कहीं पे कोई डैमेज है तो उसको हमको रिप्लेस करना है। नंबर सिक्स है दोस्तों gearbox की alignment. Motor to gearbox उसकी अलाइनमेंट चेक करनी है और जो gearbox की आउटपुट शाफ्ट है उसकी अलाइनमेंट चेक करनी है जिस मशीन को हम उससे घुमा रहे हैं। तो अगर कहीं पे मिस अलाइनमेंट है तो हमको उसको करेक्ट करना है, क्योंकि अलाइनमेंट का सीधा इंपैक्ट कपलिंग के ऊपर पड़ता है और जो gearbox के बेरिंग है उनके ऊपर पड़ता है। तो यहाँ पे हमको सिक्स पॉइंट पे उसकी अलाइनमेंट चेक करनी है। नंबर सेवंथ पे दोस्तों आपको gearbox के जो आउटपुट शाफ्ट से आप जिस भी इक्विपमेंट को घुमा रहे हैं उसकी कंडीशन चेक करनी है, वो चाहे कोई एजिटेटर हो या फिर कोई कन्वेयर हो। तो अगर उस एजिटेटर या फिर कन्वेयर का कोई भी बेरिंग डैमेज होगा तो उसका भी एक्सेस लोड gearbox पे जाएगा, तो उसकी कंडीशन भी आपको चेक करनी है कि वो भी एक अच्छी कंडीशन में होना चाहिए। नंबर एट है दोस्तों gearbox और उसकी मोटर की वाइब्रेशन। उसकी वाइब्रेशन हमेशा लिमिट में रहनी चाहिए, क्योंकि अगर वाइब्रेशन बढ़ेगी तो मोटर पे भी बेरिंग पे इंपैक्ट जाएगा और gearbox के भी बेरिंग पे इंपैक्ट जाएगा। तो वाइब्रेशन हमारी हमेशा लिमिट में रहनी चाहिए। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। Thanks for watching.